Hello friends, welcome to mechanical solution Hindi. आज के इस वीडियो में air cooled engine, oil cooled engine और Liquid cooled Engine के बारे में बताऊंगा। ये क्या होता है, कैसे काम करता है, इन तीनों टाइप्स के इंजन में कौन सा इंजन बेहतर होता है, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। मोटरसाइकिल की बात करें तो वह इंटरनल कंबक्शन इंजन लगा होता है। इस तरह के इंजन में एयर और पेट्रोल का मिक्स होके इंजन के सिलेंडर के अंदर आता है और बर्न होता है और इंजन के पावर प्रोड्यूस करता है। जब इंजन पावर प्रोड्यूस करता है तो दो तरह की एनर्जी उस टाइम पे रिलीज़ करता है। First mechanical energy and second heat energy produce होती है। इस वजह से गाड़ी का इंजन बहुत गर्म होता है। इंजन का स्मूथ रनिंग के लिए, इंजन के परफॉर्मेंस के लिए और इंजन के पार्ट्स हेल्दी रखने के लिए इस हीट को इंजन से डिसिपेट करे, दूर करने के लिए इसीलिए कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है। सबसे पहले बात करें एयर कूल्ड इंजन की, तो मोटरसाइकिल में इंजन में इंजन ब्लॉक और हेड के बाहर मेटल के स्ट्रिप्स लगे होते हैं और मेटल के इस स्ट्रिप्स को फिन्स कहते हैं। इससे इंजन का और गाड़ी का रनिंग के वक्त इन फिन्स से हवा गुजरती है और इंजन को ठंडा रखने में मदद करती है। इस तरह के इंजन में एटमॉस्फेरिक एयर से ही इंजन का टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है, इसलिए इस तरह के इंजन को एयर कूल्ड इंजन भी कहते हैं। एयर कूल्ड इंजन बेसिकली छोटी गाड़ियाँ यानी छोटी गाड़ियाँ छोटी व्हीकल में यूज़ किया जाता है। इसका सीसी भी कम होता है। दूसरा है oil cooled engine. Basically air cooled engine दोनों होते हैं। ये इंजन एयर कूल्ड इंजन समान होता है। इंजन के हेड और ब्लॉक में फिन्स भी लगे होते हैं। Oil cooled Engine में डिफरेंस ये होता है कि ऑयल को को भी कूल्ड किया जाता है, जिस हमें मोबिल भी कहते हैं। और इंजन के रनिंग के टाइम पे इंजन ऑयल होता है और वो इंजन ऑयल पार्ट्स को लुब्रिकेट करता है ताकि फ्रिक्शन ना हो और जंग ना लगे। इंजन के गर्म होने के साथ साथ इंजन ऑयल भी गर्म हो जाता है और इंजन ऑयल की विस्कोसिटी थिकनेस तो कम हो जाती है और ऑयल का विस्कोसिटी कम होता ही तब इंजन के पार्ट्स को अच्छे तरीके से लुब्रिकेट नहीं कर सकता, कर पाता। इसके इंजन बाहर ऑयल कूलर यूज़ किया जाता है। ऑयल कूलर होता है। ये रेडिएटर की तरह दिखता है और ऑयल कूलर ट्यूब से ऑयल पास होता है और ऑयल एयर के कारण टेम्परेचर मेंटेन होता है। इसे हम Oil cooled Engine भी कहते हैं। Third, liquid cooled engine, cooling capacity इसकी बाकी इंजन के मुकाबले ज़्यादा होता है और इस तरह के इंजन को हाई एंड बाइक्स में यूज़ किया जाता है। यहाँ इंजन में फिन्स नहीं होते और ऑयल को कूल्ड भी नहीं किया जाता। इस इंजन को ठंडा करने के लिए कूलेंट का यूज़ किया जाता है। कूलेंट में एंटी फ्रीजिंग और एंटी फ्रोजन cooled engine में सिलेंडर हेड और ब्लॉक में वाटर जैकेट का यूज़ किया जाता है। इससे कूलेंट पास होता है और इंजन के बाहर रेडिएटर यूज़ किया जाता है। कूलेंट को ठंडा रखने के लिए कूलेंट रेडिएटर से पास होता है और इसके कूलिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है। इस तरह के इंजन को Liquid cooled Engine कहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो subscribe करिए मेरे channel को।